Hello guys, welcome to Studyphilia Education. So दोस्तों, जैसे कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे, I hope सभी को अच्छा भी रहना चाहिए, आपका हेल्थ बना रहे और आप एक्टिव रहें। इसके लिए आप, आप थोड़ी बहुत एक्सरसाइज भी कर सकते हैं ना, ये ज़रूरी भी है। हेल्थ काफ़ी मेंटली और फिजिकली दोनों फिट रहना चाहिए और तभी मज़ा आता है, आगे स्टडी में भी हमें हेल्प करता है करती हैं चीज़ें, है ना। सो, दोस्तों, जैसे कि हम फ्रांस के इम्पोर्टेंट फैक्ट फैक्ट को डिस्कस कर रहे थे, हमने ऑलरेडी फाइव पार्ट ख़त्म कर चुके हैं। अगर मैं फाइव पार्ट बोल रहा हूँ तो that mean five videos जा चुके हैं, जिसमें से हमने चार पार्ट में फ्रेंच रेवोल्यूशन को ख़त्म कर दिया है, है ना। कल ही हमारा फ्रेंच रेवोल्यूशन ख़त्म हो गया है। और जो भी बच्चे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जो भी नए बच्चे हैं, मैं उनको बता दूं, जो पहले फ्रांस के इम्पोर्टेंट फैक्ट्स की वीडियोस जा चुकी हैं, जिसमें हमने कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से फ्रांस की जियोग्राफी एंड फ्रेंच रेवोल्यूशन को अच्छे तरीके से कवर किया है, उसको भी आप देखना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छे रहे as as a country France, है ना। बहुत सारी चीज़ें हैं। तो दोस्तों चलो आगे हम बढ़ते हैं आज की इस वीडियो में, देखते हैं क्या है। सो, पहला फैक्ट जो है दोस्तों, मैं आपको बताऊं, जो जॉन ऑफ आर्क हैं, है ना, जि, जिसे आप आगे जो फ्रांस फ्रेंच लैंग्वेज में लिखी हुई है ना, Jeanne d'Arc, Joan of Arc and Napoleon, है ना, Napoleon Bonaparte are the most famous French people in history, है ना। अब यहाँ पे ये बताया जा रहा है दोस्तों, ये जो दो पर्सनालिटी ट्रेट्स है ना, Napoleon Bonaparte and Joan of Arc, ये दो इम्पोर्टेंट या ये जो काफ़ी फेमस पर्सनालिटी हैं फ्रेंच की हिस्ट्री में। तो हमें सम इस हमें ऐसे रटना नहीं है, तो जैसे हमारा लर्निंग का प्रोसेस भी है, तो चल, चलो समझते हैं, थोड़ा सा जान लेते हैं दोनों पर्सनालिटी के बारे में। तो जॉन ऑफ आर्क के बारे में बताऊं दोस्तों, इनका जो निकनेम है तो इनको the made of Orleans भी बोला जाता है, the made of Lawrence, है ना। ये दोस्तों इनको कहा, ऐसा माना जाता है कि ये कंसीडर ये हीरोइन ऑफ फ्रांस, है ना, एक हीरोइन के रूप में देखा जाता है इनको फ्रांस में। और क्योंकि उनका जो रोल था दोस्तों, एक हंड्रेड ईयर ऑफ वॉर लड़ी गई थी इंग्लिश और फ्रेंच के बीच में, है ना, जिसमें इनका काफ़ी अच्छा रोल रहा था। इन्होंने आर्मी को अच्छे से लीड किया था। और ये जो बिलोंग करती थी एक पीजेंट फैमिली से बिलोंग करती थी, एक पीजेंट गर्ल थी।
तो अब ऐसा भी माना जाता है दोस्तों फ्रांस में कि आ, ये इनको गॉड ने चूज किया था लीड करने के लिए फ्रेंच की आर्मी को, है ना। जब एक काफ़ी लंबे टाइम से जो इंग्लिश थे इंग्लैंड के साथ लड़ाई चल रही थी फ्रेंच की। तो दोस्तों हो, होता क्या है, इनको तो ना तो कोई मिलिट्री ट्रेनिंग होती है, ना तो कुछ आ, कुछ भी नहीं दिया होता इनको, कोई इनके पास कोई मिलिट्री ट्रेनिंग नहीं होती। तो जो जॉन ऑफ आर्क हैं ये आ, जाती हैं crown prince Charles of Valois के पास कि इनको अलाउ कर दिया जाए फ्रेंच आर्मी को लीड करने के लिए, है ना, ताकि जो सिटी ऑफ ऑर्लियंस है, है ना, जिसको इंग्लैंड ने इंग्लिश ने कैप्चर किया था, सीज कर रखा था, उसको बिसीज करा दिया जाए। और इसमें ये सक्सेस भी होती हैं दोस्तों। पर होता क्या है जो फ्रेंच की होता क्या है जो एंग्लो बर्गंडियन जो फोर्सेस होती हैं दोस्तों, इनको कैप्चर कर लेते हैं और फिर इनको फोर्टीन थर्टी वन में इनको जला दिया जाता है at the age of nineteen. तो आप देख सकते हैं, आप सोच सकते हैं दोस्तों ऐसा क्यों कंसीडर किया गया as a heroine French of Arc sorry Joan of Arc को। तो यही एक रीज़न है कि इतनी कम आ, कम एज में एक तरीके से फ्रेंच की आर्मीज़ को लीड करती हैं, जो ऑर्लियन सिटी होती है उसको सीज करा बिसीज कराती हैं, है ना। तो <clears throat> इसलिए काफ़ी इम्पोर्टेंट पर्सनालिटी है फ्रेंच हिस्ट्री में। और इस इसको दोस्तों अब जो फ्रांस में है एक सिंबल के तरीके से जाना जाता है फ्रेंच के यूनिटी और नेशनलिज्म में, है ना, काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल रहा इनका। अब अगली पर्सनालिटी देखते हैं दोस्तों। हाँ, इससे पहले हम the hundred years of war समझ लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया, ये जो नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा दोस्तों, ये जो वॉर लड़ी गई between thirty thirteen thirteen thirty seven से लेके फोर्टीन फिफ्टी थ्री के बीच में, किसके किसके बीच में, फ्रांस और किंगडम ऑफ फ्रांस और इंग्लैंड, और आमने सामने इनकी काफ़ी लंबे समय से लड़ाई चली, आप देख सकते हो। तो ये थी कहानी दोस्तों hundred of the hundred year years of war. इसमें और भी काफ़ी बड़ी कहानी है, अगर आपको डिटेल में समझना है पढ़ सकते हो, बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बस हाँ, इतना जान लेना इस कहानी में फ्रेंच की हिस्ट्री में तो किस तरीके से फ्रेंच की हिस्ट्री इवॉल्व रही थी, कौन सी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ थी, इनको हमें जानना ज़रूरी है, जो कि पूछा जाता है एग्जाम पर्सपेक्टिव से ही हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो आगे देखते हैं, ये एक पिक्चर है, आप देख सकते हो hundred hundred years of war की, है ना।
अब ये जो नेपोलियन बोनापार्टे हैं दोस्तों, ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट रोल रहा है ड्यूरिंग फ्रेंच रिवॉल्यूशन के टाइम से, इसके बाद से, है ना, जब इन्होंने कूप दे इस्ताद कर दिया था, है ना, तख्ता कू कर दिया था, जिसको बोलते हैं दोस्तों तख्ता पलट सेवनटीन नाइन्टी नाइन में। जैसे कि मैंने आपको फ्रेंच रिवॉल्यूशन में पढ़ाया था दोस्तों, nineteen fifty sorry seventeen ninety five से लेके सेवनटीन नाइन्टी नाइन तक डायरेक्टरी रूल रहा। उसके बाद जो डायरेक्टरी बनाई गई थी फाइव मेंबर की, और जो लेजिस्लेटिव काउंसिल था, इन दोनों के बीच में हमेशा कॉन्फ्लिक्ट रहता था, है ना। तो काफ़ी सा एक वैक्यूम क्रिएट हुआ था, जिसको ये समझ के जो पॉल, जो पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी थी, है ना, जिसका फ़ायदा उठाते हुए जो ये नेपोलियन बोनापार्टे थे, एक फ्रेंच मिलिट्री लीडर थे, इन्होंने अपने आप को एम्परर घोषित कर देते हैं। कब? एटीन जीरो फोर में, ठीक है। अब थोड़ा सा इनके बारे में जानते हैं, फ्रेंच सॉरी नेपोलियन बोनापार्टे को। तो दोस्तों अगर देखा जाए, ये जो बॉर्न इनकी इनकी जो बर्थ हुई है सेवनटीन सिक्सटी नाइन में, कहाँ पे? Corsica island. आपको याद हो दोस्तों, मैंने आपको कोर्सिका आइलैंड दिखाया था फ्रांस के मैप में, है ना। अगर नहीं पता तो एक बार आप खुद भी देख सकते हैं, और नहीं तो आप इसकी पहली जो फर्स्ट वीडियोस थी, है ना, उसमें मैंने आपको अच्छे से समझाया हुआ है कोर्सिका आइलैंड। और मैंने वहाँ पे कहा भी था कि ये जो आइलैंड है नेपोलियन से रिलेट करता है, रिलेशन है नेपोलियन बोर। तो ये, जी हाँ दोस्तों, यही रिलेशन है, क्योंकि जो कोर्सिका आइलैंड है, है ना, और ये प्लेस है अजासियो, है ना, आप जैसे भी प्रोनाउंसिएशन कर पाएँ, ये एक जगह है कोर्सिका आइलैंड पे, यहीं पे इन आ, ये बॉर्न हुए थे फिफ्टीन अगस्त सेवनटीन सिक्सटी नाइन को। हालांकि डेट याद नहीं रखना, बट इतना आप समझ सकते हो, क्योंकि टू थाउजेंड नाइन में एक क्वेश्चन आया था, सिंपल ऐसे दिया गया था, Napoleon Bonaparte belong to which which century. अगर आपको ये डेट ऑफ बर्थ याद रहेगी, है ना, और थोड़ा सा फ्रेंच रिवॉल्यूशन पढ़ा है, उसके बाद आपने आ, आपको पता है कि आ, जो नेपोलियन बोनापार्ट है अपने आप को एम्परर कब बना लेते हैं, है ना, तो आपके लिए इजी हो जाता है क्वेश्चन को आंसर करने में, है ना। तो अब एक और फैक्ट आपको याद होना चाहिए कि इन इनकी जो डेथ हुई थी वो कहाँ हुई थी, है ना। आपको पता हो दोस्तों, वो बैटल ऑफ वाटरलू हुआ था, जिसमें नेपोलियन की आर्मी हार गई थी और इन इनको सेंट हेलिना नामक आइलैंड पे भेज दिया गया था, जहाँ पे इनकी बाद में मृत्यु हो गई थी। और जब मृत्यु डेट आप देख सकते हो अठारह सौ इक्कीस में, हालांकि पूरा आपको डेट नहीं बट ईयर याद रख लो, एनफ है। मई फाइव, अगर डेट भी याद रख पाओ मंथ भी तो और बेटर है, बट मैं रिकमेंड करूंगा आप ईयर को ध्यान में रखें। जो इनकी मृत्यु हो जाती है दोस्तों फिफ्थ में अठारह सौ इक्कीस में सेंट हेलिना नामक आइलैंड पे। तो I hope दोस्तों ये बहुत बेसिक था, बाकी पढ़ने को बहुत कुछ है नेपोलियन बोनापार्ट के बारे में, बट मैं वही चीज़ें अगेन वही बता रहा हूँ जो आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट है। एक नेपोलियोनिक कोड है, है ना, जिसमें कुछ लॉज थे नेपोलियन ने बनाए थे जब अपने रूल कर रहे थे फ्रांस को, है ना, उन अपने टाइम पीरियड में। तो आप अगर देखना चाहो नेपोलियन नेपोलियोनिक कोड क्या है तो उसमें आप पढ़ सकते हो, कुछ रूल्स हैं, कुछ नियम इन्होंने लागू किए थे, है ना, फ्रांस को रूल करने के लिए। आगे देखते हैं दोस्तों। बिफोर uh, मैं आगे बढ़ूँ, यहाँ पे दो क्विज कर रहा हूँ मैं आपसे, और मैं uh, चाहूँगा कि आप लोग uh, ये जो दो क्वेश्चन हैं इनको आप कमेंट बॉक्स में अटेम्प्ट करें। पहला है, आपको बताना है, आ, सर्च करके नहीं पता है, अगर पता है तो वेरी गुड, फ्रांस की पॉपुलेशन करंट टाइम में क्या है, और आपको ये भी बताना है फ्रांस के सेकंड लार्जेस्ट पॉपुलेशन। इंपॉर्टेंट है दोनों ही एस्पेक्ट, है ना। तो ये दोनों आप क्वेश्चन आप अटेम्प्ट करेंगे पॉज करके वीडियो को। अगला मैं आ, अगला फैक्ट है दोस्तों जो मैं आपको बताना चाहूँगा, fact number five, France is well known for its wine, cheese and bread. जी हाँ दोस्तों, जो फ्रांस है वो जाना जाता है वाइन्स, चीज़ और ब्रेड। तो मैं आपको बताऊं, एक एरिया है फ्रांस का जिसे बॉर्डेक्स, आप इसको जिस तरीके से प्रोनाउंसिएशन कर सकते हैं जो इसकी सही है तो कर सकते हैं, बट स्पेलिंग आप देख सकते हो, शहर जो सिटी है आप। हाँ, आपको ये भी बताना दोस्तों कमेंट में, ये जो शहर है कौन सी रिवर पे सिचुएटेड है फ्रांस की, है ना। मैंने पढ़ाया हुआ है दोस्तों, आपको नहीं पता आप फर्स्ट वीडियो देखिएगा। तो ये फ्रांस की मोस्ट फेमस वाइन रीजन है दोस्तों बॉर्डेक्स। तो यहाँ के बहुत फेमस वाइन हैं, जिसमें ये कुछ वाइन के नेम हैं, आप देख सकते हो। और एक ये है, दो ये जो वाइन है काफ़ी पॉपुलर है इस रीजन की। तो एक और यहाँ पे एक फैक्ट और था, चीज़ और ब्रेड। तो मैं आपको बताऊं, जो फ्रांस में चीज़ हैं उनकी वैरायटीज़ मोर देन फोर हंड्रेड हैं। तो आप इस तरीके से समझ सकते हो कि कितनी पॉपुलर चीज़ हो सकती है फ्रांस की, है ना।
तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। हाँ, तो मूव करने से पहले आगे अगेन मैं फ्रांस का ये मैप लगा रखा हूँ। ये है कोर्सिका आइलैंड जिसकी मैं बात कर रहा था दोस्तों, देख सकते हो। यहीं पे नेपोलियन बोनापार्ट का बर्थ हुआ था। और सेंट हेलिना अगर आप देखना चाहो तो आप सर्च करके देख सकते हो, हालांकि मैं लगाना भूल गया है ना, माफ़ करना दोस्तों उसके लिए। तो ये फ्रांस का मैप है दोस्तों, ये भी है। आगे और भी चीज़ें फ्रांस के रीजन में पढ़ेंगे जब और भी टेरिटरी है ना फ्रांस की, जो अलग अलग ओशियन में अलग अलग जगह है है ना, उसको भी मैं पढ़ाऊंगा, उसके लिए नो वरी, आगे फैक्ट्स फैक्ट्स में आएंगे। तो अभी के लिए ये समझो, जिस रीजन की हम बात कर रहे थे जहाँ की बहुत फेमस वाइन है फ्रांस की, ये रीजन यहाँ पे साउथ वेस्टर्न ऑफ फ्रांस में पड़ता है। ये है वे ऑफ विस्के, है ना, ये है एटलांटिक ओशियन, ये है इंग्लिश चैनल जैसे कि मैंने आपको बताया था। और आपको एक ट्रिक बताई थी मैंने इनकी नेबरिंग कंट्री को याद करने के लिए, ब्रेक the leg, है ना, आपको याद है, गिब्सम आई मोस्ट एक्सेप्टेड या affect affected most accepted solution आप मान सकते हो, है ना। तो इस तरीके से आपको मैंने बताया था कैसे रिमेंबर करना है नेबरिंग कंट्री। और दोस्तों मैं बताऊं, फ्रांस के साउथ में जो वाटर बॉडी है मेडिटेरेनियन सी है, यहाँ पे फ्रांस की लार्जेस्ट पोर्ट सिटी है। उस लार्जेस्ट पोर्ट सिटी का आप नाम बताओगे, जहाँ पे मैं कर्सर कर रहा हूँ यहाँ पे लोकेट करती है ये कोर्सिका आइलैंड। आपको मैंने ये सारी चीज़ें बता दी। और जो एक एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, यहाँ पे यहाँ पे जो राइन राइन रिवर है वो फ्रांस और जर्मनी के बीच में बाउंड्री का काम करती है, नेचुरल बाउंड्री बनाती है। और यहीं पे पायरनीज माउंटेन रेंजेस हैं जो स्पेन और फ्रांस के बीच में नेचुरल बाउंड्री का काम करती हैं, है ना। तो अगले फैक्ट पे आते हैं दोस्तों। यहाँ पे कहा जा रहा है जो पेरिस शहर है फ्रांस का कैपिटल कैपिटल सिटी, ये लाइट सिटी ऑफ लाइट के नाम से जाना जाता है। और ऐसा क्यों, इसका भी इसका भी रीजन मैंने आपको नीचे दिया हुआ है, मैं बता रहा हूँ। जो इनलाइट इनलाइटमेंट का एज है दोस्तों, है ना, तो फ्रांस काफ़ी इसको लीड कर रहा था ड्यूरिंग the France का काफ़ी अच्छा रोल रहा है, लीडिंग रोल रहा है during the age of enlightenment. काफ़ी सारे थिंकर्स एंड फिलोसफर रहे हैं, है ना, फ्रांस का काफ़ी रोल रहा है, लीडिंग लीड रोल रहा है। और दूसरा एक रीजन और है, ये जो पेरिस शहर था ये यूरोप की यूरोपियन यूरोपियन शहर की, यूरोपियन सिटीज़ की ये पहली सिटीज़ थी जिसने यूज किया था गैस स्ट्रीट लाइट, है ना। और ये पिक्चर इसीलिए मैंने लगाया ताकि आप रिलेट कर पाओ। सिटी ऑफ लाइट पेरिस, अभी भी इसी शहर को लाइट ऑफ सिटी का दर्जा मिला हुआ है। I hope आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा दोस्तों। हम आगे बढ़ते हैं। हाँ, आगे बढ़ने से पहले मैं एक क्वेश्चन और करूँगा आपसे, आ, क्योंकि इम्पोर्टेंट है और ये एग्जाम में पूछा भी गया है डेफिनेटली। आप मुझे ये बताओ दोस्तों, ये जो पेरिस शहर है वो कौन सी रिवर के किनारे सिचुएटेड है? आपको ये जितनी भी इम्पोर्टेंट शहर है फ्रांस की, वो कौन से रिवर के नियर बाई हैं या कौन सी रिवर पे सिचुएटेड है वो याद होनी चाहिए। और ये चीज़ ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ, जो मेरी फर्स्ट वीडियो गई थी जियोग्राफी की फ्रांस की, है ना, स्पेसिफिक, उसमें आप देख सकते हो। अगर आपको नहीं पता आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ये आप अच्छे से प्रोनाउंसिएशन कर सकते हो, मैं ट्राई करता हूँ। चैतेओ गेलार्ड, जो जिसको कैस्टल बोलते हैं दोस्तों, ट्वेल्थ सेंचुरी का कैस्टल है। अगर आपको ऐसे ऑप्शन दे दिया जाए Chateau Gaillard, what is Chateau Gaillard, है ना, तो वहाँ पे अगर म्यूज़िक, है ना, काइंड ऑफ आर्ट लिखा हो, चीज़ हो या फूड हो या या कैस्टल लिखा हो, तो कैस्टल राइट ऑप्शन बन जाता है। तो ये नॉर्मंडी रीजन में है, नदर्न फ्रांस में, है ना। तो अगर देखा जाए कहाँ कहाँ से ओवरलुक किया जाए, सीन रिवर, तो ये फ्रांस का है, यहाँ पे है नॉर्मंडी रीजन, है ना, यहीं पे देख सकते होगे, तो रिलेट कर सकते हो इसको। अगला है दोस्तों, जैसे मैंने अभी बैटल ऑफ वाटरलू बताया ही था, ये अगला फैक्ट है। जो बैटल ऑफ वाटरलू है दोस्तों, वो बेल्जियम में एक शहर है वाटरलू, वहाँ पे लड़ा गया था। कब? जून एटीन एटीन फिफ्टीन में। और ये जो वॉर है दोस्तों, ये जो बैटल है, ये फाइनल बैटल है नेपोलियन बोनापार्ट का, है ना, यूरोपियन कंट्री से। और इसमें नेपोलियन बोनापार्ट फाइनली डिफीट हो गए थे, है ना। और किसके किसके बीच लड़ाई हुई थी? ये इंग्लिश और है ना, इंग्लिश और फ्रेंच के बीच लड़ाई हुई थी, जिसमें सिर्फ इंग्लिश नहीं था, और भी लोग और भी कंट्री शामिल था, जैसे पर्सिया शामिल था, इंग्लिश के साथ, जो कि फ्रेंच की आर्मी से लड़ रहा था और फ्रेंच की आर्मी यहाँ पे डिफीट हो गई थी। इसी के बाद नेपोलियन बोनापार्ट को सेंट हेलेना आइलैंड पे भेज दिया जाता है, जहाँ पे उनकी अठारह सौ इक्कीस में डेथ हो जाती है ड्यू टू सम बीमारी बीमारी होती है उन्हें, स्टमक बीमारी कह सकते हो काइंड ऑफ। तो ये देख सकते हो, ये पिक्चर है, इसके रिलेट कर सकते हो बैटल ऑफ वाटरलू। ये इम्पोर्टेंट है दोस्तों डेट, ये आप याद रख सकते हो अठारह सौ पंद्रह। और आपको आ, मैं आगे बताऊंगा एक, क्योंकि सीक्वेंस वाइज में हो जाएगा। अठारह सौ चार जब एम्परर बने, अठारह सौ बारह इन्होंने इन इन्होंने वॉर कर दिया था रशिया पे, है ना। उस वॉर का आगे हम फैक्ट में डिस्कस करेंगे। अठारह सौ पंद्रह जहाँ पे बैटल ऑफ वाटरलू हुआ, डिफीट होगी नेपोलियन की आर्मी, और अठारह सौ इक्कीस फाइनली जहाँ पे नेपोलियन की डेथ हो जाती है और उनका राइन समाप्त हो जाता है, है ना। मैंने जैसे अब अभी आपको बताया था, इनकी जो फोर्स थी नेपोलियन की वो डिफीट कर दी गई थी, किससे, ब्रिटिश और प्रशियंस आर्मी के द्वारा, है ना। और यहीं पे इनका राइन ख़त्म हो जाता है, जो फ्रांस में डोमिने फ्रांस की डोमिनेशन होती है यूरोप में, वो भी ख़त्म हो जाता है। एक बार हम देख लेते हैं मैप पे वाटरलू कहाँ है। ये आपका फ्रांस है, नॉर्थ में जाएंगे, यह है लग्जमबर्ग, तो यह है बेल्जियम कंट्री, इसकी कैपिटल है ब्रसेल्स, यहाँ पे हेडक्वार्टर है, काफ़ी इंपॉर्टेंट। और वो मैं इसके लिए अभी आप चिंता ना करें करें मैं आपको आगे पढ़ाऊँगा। और यह है थोड़ी सी दूरी पे ब्रसेल्स से वाटरलू, है ना, यहीं पे ये लड़ाई लड़ी गई थी। तो I hope दोस्तों ये वीडियो में आपको काफ़ी कुछ समझ में आया होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे जो हमने अभी आज डिस्कस किए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने सहपाठी, अपने मित्र के साथ। तो मैं अभी के लिए विदा लेना चाहूँगा दोस्तों आपसे। मैं Puneet Tiwari signing off, thank you.